राश्ट्रिय सेक्षिक अनुसंधान और परिक्षन परिशत यानी NCERT द्वारा रायपूर 36 गड़ में 15-20 अक्टूबर तक राश्ट्रिय विज्ञान, गणित एवं पर्यावरन प्रदर्शनी का आयोजन किया गया इस प्रदर्शनी में संध्श्री आशारामजी गुरकुल एहमदाबाद तथा सूरत की विज्ञान कृतियों को खूब सरहना मिली संशी आसारामजी गुरकुल एहमदाबाद के विद्यार्थियों, महेंद्र कुमार माली और शिवम वर्मा द्वारा बैटरी रहित इलेक्ट्री कार का प्रदर्शन किया गया यह पेट्रोल, डीजल तथा बैटरी के बिना भी चल सकती है यह कार वारलेस पावर ट्रांस्मिशन के आधार पर सड़क के नीचे लगी प्रेशी कुंडलियों यानी ट्रांस्मिटर कॉयल्स के द्वारा विद्युत प्राप्त करके चलती है संश्री आशारामजी गुरकुल सूरत के विद्यार्थियों जै सोलंकी और रूद्र पटेल द्वारा अल्ट्रा मीनी इबाइक का प्रदर्शन किया गया इसका आकार छोटा होता है इसमें कम वजन वाली बैटरी होती है जो की कम समय में पूरी तरह से चार्ज हो जाती है अल्प खर्च में चलने वाली इह बाइक वायो वध्वनी प्रदूशन को कम करने में भी मददगार है तहसील, जिला एवं राज्ञ स्तर पर सफल प्रदर्शन के बाद इन कृतियों को गुजरात सरकार द्वारा राश्टी स्तर की प्रदर्शनी के लिए भेजा गया था पूरे गुजरात राज से केवल 6 कृतियों को ही राश्ट्री स्तर के लिए चुना गया था संश्री आशाराम जी गुरकुल एहमदाबाद और सूरत की ये कृतियां राश्ट्री स्तर की प्रदर्शनी में आकर्शन का केंद्र बनी रही